चलिए बाई सौमवार की सुभा नए हफ़ते इन फाक्ट हाल फिलाल के मेरे क्याल से सबसे इंपोर्टन्ट हफ़ते की आज होने जारी है शुरुवात खुलते ही देश की पांच प्रॉमिनन्ट लाज कैप कमपनीज के रिजल्ट पे हम रियाक्ट कर रहे होंगे कोई रिलाइंस इंडस्ट्रीज, कोई HDFC बैंक, कोई कोटक महिंदरा बैंक, विप्रो और JSW स्टील इन में से सिर्फ पहले दो जो मैंने नाम लियें, उन्ही का ही निफटी में 20% से जादा का वेटेज है इस तरह की इंपोर्टन्स है जिन रिजल्ट रियाक्शन के हम तैयारी कर रहे हैं जितने, मैंना, पिछले कई दिनों से जिस सीज की तैयारी कर रहे थे अब वो सामने खड़ा हुआ है कल सुबा 11 बजे, फिनांस मिनिस्टर निर्मला सीता रमन इस देश का, इस यूनियन का बजट पेश करने जा रही है चाहिए वो इंडस्टरी हो, मारकेट्स हो, आप हो, हम हो हम सब की बहुत उमीदे हैं इस बजट 2024 से रिजल्ट सीजन और टूल पकड़ेगा अब इस अफ़ते तीन सो से जादा कंपनीज हैं जो अपने तिमाई रिजल्ट्स घोशद करने जा रही है और कुछ प्रॉमिनेंट हेवी वेट्स आपकी स्क्रीन्स पे जिनके रिजल्ट्स की हम तैयारी कर रहे होंगे इंतजार कर रहे होंगे, कोई ICICI बाइंग, कोई Lassen and Tubro, कोई HUL, कोई Bajaj Twins और ये लिस्स लंबी थी, सिर्फ प्रॉमिनेंट नेम्स आपकी स्क्रीन्स पे मैंने डिस्पले करती है अगले हफ़ते हमें तैयारी करनी है, एहम US FED की बैठक की उससे पहले Thursday को US का GDP और PCE Prices का आंकड़ा सामने आएगा इंपॉर्टन्ट होंगे उस FED की बैठक से पहले और इसी दिन गुरुवार को, यानि की इसी हफ़ते गुरुवार को हम इस मन्त की, जुलाई महीने के वाइदा की, एक्सपाइरी की मन्त ली बड़ी वाली एक्सपाइरी की तैयारी भी कर रहे होंगे तो बहुत आक्शन के लिए ब्रेस अब कर लीजिए इस हफ़ते और इस आक्शन पैक हफ़ते से पहले हमने फ्राइडे को देखी कुछ मुनाफ़ वसूरी बैक टू बैक, चार दिनों की तेजी के बाद फ्राइडे को दबाव और अच्छा खासा दबाव एक परसेंट की कमजोरी दिन के लोज पे जाके सेशन की समापती होती भी नजर आई और इन फैक चौत तरफा प्रॉफिट टेकिंग का मूट था सारी सेक्टरल प्रॉमिनेंट प्रॉकिट जो थी इन रेड इंक्लूटिंग आईटी जो काफी अच्छे इन फोसिस के नंबर्स पर रियाक्ट कर रहा था वो भी फाइनली लाल निशान में जाके बंद होता हुआ नजर आया और ब्रॉडर मार्किट के लिए बैक टू बैक सेकंड स्ट्रेट डे था जब वो प्रॉफिट टेकिंग का सिचला कंटीनी हुआ इवन फ्राइडे को भी ब्रॉडर मार्किट में एक्सेंडेड लॉसिस देखने को बिले और आज इस हफ़ते की इस इंपोर्टन हफ़ते की शुरुआत एक कमजोर नोट पे होने जा रही है गिफ्ट निफ्टी कह रहा है सौ पॉइंट से जादा का दबाव आधे परसेंट की कमजोरी के साथ हम इस हफ़ते की शुरुआत करने जा रहे है ऐसे में नीरत जी बगल में बैटे हैं ग्लोबल मूड मॉल है कैसा इन से बाचीत होनी है थोड़ सा ग्लोबल मूड बिगडा था उसी के बाद भारत में प्रॉफिट टेकिंग का ट्रिगर बना था फ्राइडे को वीरू यहाँ पे आज चुके हैं अब बजट की एहमेत आप समझी रहे हैं सब तयार है हम लोग फीरू स्टूडियो में रेडी हैं कोची देर में निफ्टी निफ्टी बैंक की स्ट्राइडिजी पे चर्चा होनी है और हर्च दब बताएंगी सारे important stocks in news अच्छा आज से सावन के महीने की शुरुआत हो रही है आप सभी को सावन के पहले सोनवार के शुब कामना है हमारी तरुस है अच्छा फ्राइडे को जब मैं कहरा था global qs बिगड़े हुए थे तब वो US-China के tensions escalate होना हो अब उसमें कहीं लोग Microsoft के outage की बात भी कर रहें जो भी है सब reason बने हमारे बड़े इवेंट से profit taking serious थी फ्राइडे को और weekend में किस तरह की news development आए global संकेत हैं कैसे और एक headline prominent newspaper की सही लगी मुझे buy done buy done वो cover भी आ गई है mood कैसा है बाई global यार मैं पहले तो list कर दो इतने सारे इवेंट थी weekend में एक तो buy done हो गया US market तगडी पटाई हुई Friday को crude गिरा गोल्ड गिरा इस्राइल और Yemen के बीच में retaliation चल रहा इधर से उधर से इधर से उधर से दो दो राउंड हो चुके हैं और बहुत ज्यादा geopolitical tension हुई है इसके बाद आप यह देखे आउटेज को भी कुछ लोगों ने दोश दिया कि Friday को मार्केट गया चुकि वहें की कंपणियों से आउटेज हुआ तो उसकी वज़े से थोड़ा सा लिक्कत हुई है हिस्ट्री का सबसे बड़ा आईटेज था और यह तब हो रहा था जब आप कोई सपोर्टिंग सॉफ्ट्वेर को अपग्रेड कर रहे थे अगर कंसर्टेट कोई अटाइक कर देता तो क्या होता दुनिया वर का यह सोचा आप कैसी कनेक्टेट वर्ल्ड है और जिस कंपनी क सब्सक्राइब करें तो यह सारे कारण मिलके मार्केट को गिरा तो इसमें जो कुछ जैसे आउटेज वाला रीजन आईटी कंपनीज की धवाधार पिटाई वो सब तो फ्राइडे को हो गया जिस मार्केट के दौरान ही जो बहुत कंसेंट्रेट ट्रेड था वहां से मार्क देखने को मिला और वही तरीका था वीकली वेसिस पे तगडी गिरावार थी नेस्डेक में अगर आप देखेंए फ्राइडे गिरी उसके बाद थर्देग गिरी थी उसके पहले गिरी ते लगातार तीन ट्रेडिक सेशन में गिरा तो वह चर्णि महां लगातार हुई कि ख सब्सक्राइब नीचे तब सही होगा सिस्टम यानि मार्केट लाइक कर रहा है कि अब उसको और भरुसा होगा एक ट्रॉम साब जीती जाएंगे कमला है इसको वह चाहते है लेकिन अभी सब्सक्राइब नहीं हुआ उनीस अगस्त को फाइनल डिसीजन होगा इन्होंने चा तो देखो नावगर मिल गया हलागि इसमें दो तीन लोग और आ गए हैं कंटिंडर अलग अलग स्टेट के जो गवर्नर से तो उसका असर मार्केट ने पॉस्ट्यू लिया लेकिन जो जियो पॉलिटिकल टेंसन हो रहा मुझे यह ज्यादा चिंदा मिल रहा है यह दो दो उसके उपर कर दिया इसराइल को ऊपर इसराइल ने फिर उदर से अटायक किया और यमन का बहुत बड़ा पावर स्टेशन रिखनलु लाड़ किस्लिए क्योंकि इरान का प्रॉक्सी है यमन होती यमन मादर स्टेट नहीं जो आगे टर्रेस होती उससे उदर से इसराइल इदर जिदर तो काफी जदा तनाव बढ़ गया है और यह पॉलिटिकल हमको लगता ज्यादा है क्योंकि यूएस में जो कुछ इस समय हो रहा है उसका भी कु तो वो भी मार्केट में इंपक्त दिखाने चुकिए वो कल रात की घटना है सारी तो उसका भी असरा मको देखने को पड़ेगा तो ग्लोबल क्यूज आप देखेंगे न तो जिसे वो अंदर से कुछ अच्छा सा नहीं लग रहा है वाइप सची नहीं आ रही है जब अब सेब्सक्राइब तो जब टीम बना रहा था मैं और गोईट करनी की कोशिश कर रहा था निफ्टी वाले है अब सेब्य अली मैं आर्बी वाले अंकल सब ने मन और खराब किया है मन खटा-खटा सा है और सावन का पहला सौंबार है खटा-खटा मन नहीं लग रहा है तो विरू कैसे अप्रोच करा जाए वही मार्केट को देखिए आपने बताई दिया बहुत सारी अर्निंग्स बहुत सारी इवेंट्स निगिटिव इस पांच जून के बाद जब इलेक है ठीक है नौट सिंगल ए फर्स्टाम इन्फोसिस के प्रॉफिट बुकिंग आई और आपने एग्जेक्ली टेंडेमा की निजदीग जाके क्लोस दिया यह जो वालेट नहीं किया देखिए शुकावा को शॉटिंग पॉसिबिल भी थे आशिश लॉंग आशिश इस पूरी तेजी को एक महीने की स्पॉंसर किया था इस इसमें डियाएस इसमें नदारत थे चार हजार इकिस कोड़ की और ने कल भी यानि शुकावा को बाइंग करी चारसु एकसेट कोड़ रोपे का डियाएस का सेल था दो हजार उनत्यस कोड़ रोपे की हजार कॉंट्रेक्ट लॉंग कियो अब आज एक कैप डाउन होगा है और आशिश आप जरब पोट्राइटरस को देखिए पोट्राइटरस कहां पर प्लेस्ट है 24-500 यह जो एकस्पारी है मंतली एकस्पारी जो गुरिवार को होगी उसमें अभी भी पोट्राइटरस का सब 500 और 800 पर हैं और जो प्रेमिट साब की स्कीन पर आएंगे वो यहीं रिफ्लेक्ट कर रहे हैं कि एटलिस्ट इस प्रकार के गेप डाउन की उमीद शुक्कवार के सैट्समें नहीं थी 24-500 यह वाइल्ड औरेंज कैंडल 24-500 के पोट्राइटरस जोन है मेरी अप्रोच देखें यह आज एक बहुत बड़ा मेक और ब्रिक डे है और निक्स पी रेक्शन देना है और प्री बजट दे है लेवस लिखाए यह बेस्वन लियाद रखेगा बेस्वन स्पांसर है दो चीजों से पोट्राइटर्स का जोन प्लस आपका टैन डे एक्स्पोरेंशल में जिसके मां बकान भी आशिश से कहा रहा था कि हमने पांट जूर से लिक अब तक यह नहीं तोड़ा है बट अगर हम इसके नीचे सस्टेन कर रहे हैं जिस प्रकार की अर्निक्स आई है जिस प्रकार का ग्लोबल सेंटिमेंट है और स्पेशली आई थिंग वो प्री बजट यह एक शॉट का स्कोप खुल सकता है लेकिन याद रखेगा रिस्क रिवाउड रिशो को देख के शॉट कीजेगा विकॉस अल्टिमेटली इफ यू ब्रेक 10 देमा तो पॉसिबल टागेट जोन इस 384, 317 और जो 246 लिखा है ना सबसे नीचे 246 और 204 के बीच में उस 40 सरसट के नीचे जो रेंज खुलती है वो है टारगेट जोन 246 और 204 बट याद रखेगा डूरिंग दे अगर हम 519 के ओपर सस्टेंड करने लग जाए तो शॉट कवरिंग स्विंग हमको ऊपर की तरफ लिखाएगा लेवल उपर के वो कहां ले आ सकता है 610 तक कभी भी ले जाके छोड़ सकता है even 661 लेकिन वो शॉर्ट कवरिंग स्विंग हो तो मेरे लिए निफ्टी के लिए आज डिसाइडिंग फेक्टर है टेंडेमा अगर आप इसके निचे सस्टेंड कर रहे हैं तो टेंडेमा के टेक्टरी खुल गया होगी है अब आईए आज का सबसे क्र इंडेक्स क्यों क्योंकि आपको HDFC बैंक पर कोटेक महिंदरा बैंक पर रेक्शन देना है एक बात याद रखेगा पिछले लगभग लगभग कई सशन से निफ्टी बैंक एक रींज में रहा है वो लोगर टेजेक्टरी है बावन हजार और उपर की तरफ है करीब करीब ब पिरेमिट्स को देखेंगे इवन पिरेमिट्स इसी बात को डिसकाउंट करके चल रहे हैं कि अभी भी बावन हजार एक स्ट्रॉंग सपोर्ट जोन है नो डाउट बाउट ऑट याद रखेगा अभी तक ट्वंटी डिमा बैंक निफ्टी पर टूटा नहीं है वहां आप 10 यहां 20 है, ठीक है, लेवल से लिखाइए, प्लीज बेसिस के इंपर, जब तक निफ्टी बैंक 52,084 और 51,096, इसके उपर है, no shorting thoughts, but अगर यह breach हो रहा है, that means, even HDFC बैंक और कोटेक बैंक प्रेशर डाल रहे हैं, in that case, a short will work for 51,706, 595, as of now, जो मेरी कमेंटरी में है, इसके बाद भी और मैं लेवल्स एड कर सकता हूं, but as of now, कमेंट यहां तक करूगा, but एक और चीज़, अगर 52,084 वालेट नहीं हो रहा है, बैंक निफ्टी उसके उपर सस्थेन करने की कोशिश कर रहा है, then a pullback towards 52441 and 610 is possible, अभी के लिए सिर्फ इसी picture को draw करते हैं, आज के लिए make or break है, निफ्टी बैंक के लिए 20 और निफ्टी के लिए 10, वाई साथ, और एक critical crucial levels के इरद गिरत इस समय दोनों benchmarks घूमते हुए, watch out करिए उन levels को, बहुत सारे stocks cover करने हैं, समय कम है, डेटेल में आगे अपन लोग चर्चा करेंगे, जब साड़े 8 बजे stocks in news पे 24 विमर्स या बातचीत होगी, निराजी से पहले, quickly, सबसे important heavyweight reliance industries बाग की हर्श्दा से ले लेंगे, quickly, कैसा लगा और क्यों? देखे, तीनों verticals में जो oil and gas वाला जो बड़ा सबसे बड़ा vertical है, उसमें oil to chemical का production कमजोर है, क्योंकि उसमें जो petrol डीजल के cracks है, यानि margin से वो shrink हुए है, उसकी वज़े से थोड़ा सा दबाव देखने को मिला है, लेकिन oil to gas production ramp up हुआ तो उसका फायदा हुआ है, retail में बहुत अच्छा numbers आ है, operating numbers बहुत ही बड़ी है, जियो के numbers में आर्पू नहीं बढ़ा, बिल्कुल flat आर्पू है, चुकि हाई का बढ़ी है, तो वह अगले quarter दीखेगी, अभी इस बार ने, चुकि बिलिंग साइकल भी अगले वहीने बढ़ेगी, तो इसलिए आप देखेंगे, तो जियो के numbers भी data बढ़ी, बहुत ही कि ऑटीए के वहलोगे परण बढ़ी है, परण बढ़ी है, चुकि बढ़ी है, यह है रिलायंस इंडस्ट्री, लिएट के numbers, बाकी important numbers कुएकली हज़ड़ा समझ लेते हैं, हज़डा, गूट मॉर्निंग, आश्रीश, बैंकों में HDFC और कोटेक्स सबसे important रहेंगे, अच्छ estimate था कि एकदम flat रहेंगे तो यहां पर वो बड़ा surprise देखने को मिला है deposit advances में quarter on quarter जादा कुछ growth नहीं है लेकिन ध्यान रखेगा माजार ये देखना चाहरा था कि क्या management commentary में कुछ guidance आएगा तो जो जगदीशन साब है उन्होंने साफ कह दिया है कि जब तक हम इस transition period में है बैंक के कोई guidance नहीं देना चाहेंगे तो वो एक चीज है जिस पर शायद बाजार अपनी राय देता हुआ दिखाई देगा quota के case में हुआ ये है कि profitability आपको 81% बढ़ती हुई दिखाई दे रही लेकिन यहाँ पर एक one time gain है साड़े तीन हजार करोड का उसको हटा कर देखेंगे तो asset quality के लहाँ से stability देखने को मिली जरूर है structured book जो है वो घटी है लेकिन यहाँ पर अगर आप गौर करें तो net interest margins ने निराशा हाथ लगती वी दिखाई दी है ये 8 quarter के low पर आए हैं लगबग 5% पर versus 5.28% quarter on quarter तो HDFC bank के case में जो surprise था वो margins की तरफ से आया और वहीं पर कोटक महिंदरा bank disappoint करतावा दिखाई दे रहा है ये दो की चीज़े हैं इन दोनों bankों के लिए विपरो के numbers आए Q1 हमने देखा है थोड़ा सा muted रहा है जादा कुछ excitement नहीं देखने को मिले और साथी साथ अगर आप company की outlook देखे तो वो भी कुछ खास इतना बड़िया नहीं है जापी बाकी सभी company ने काफी बहतर प्रदर्शन दिखाया है तो वो थोड़ा सा निराश आपको करता हुआ दिखाये देगा constant currency 1% घटी है estimate flat था Q2 का guidance minus 1 से plus 1 के आसपास आता हुआ दिखाये दे रहा है वो भी expectation से थोड़ा सा narrow guidance ही company ने दिया है साथी आप JSW Steel भी radar पर रखेंगे JSW Steel के case में profitability में दबाव देखने को मिला है 64% के आसपास का revenue absolutely flat है EBITDA में भी degrowth देखने को मली है India business अच्छा कर रहा है वहाँ पर EBITDA पर turn अगर आप ध्यान देगे बहतर है drag कहां से आया है? drag आया है इनकी US और Italy के operation से और वो एक pressure point clearly बनता हुआ दिखाई दे रहा है तो यह वो दिगज निफ्टी वाले stocks है जिन पर reaction आये का RBL bank के numbers fair है decent performance margins बड़े है profitability ब्यास से आय में इजाफा देखने को मिला है Indian hotels normally है sequentially weak quarter रहता है profitability 11% है revenue 5.5% बढ़ता हुआ occupancy flat issue ही है 1% ही grow कर रही है लेकिन company guide करें कि FI 25 जादा बहतर साल उभर कर आएगा Q1 में heat wave का impact, election का impact और overall जो wedding से revenue आता है उसमें कमी देखने को मिली है in fact एक बहुत लंबी list है लेकिन ये कुछ key numbers है वाइदे बाजार के लिहास से भी जिस पर नज़रे रहेंगी important numbers radar पे वो जो regulators की बात थी, वो करना ज़रूरी है ये तो show complete नहीं होगा सेवी chief मादवी पुरी बुछ एक event में थी Friday को SBI mutual fund का event जहाँ पे derivative markets में increased activity पे उनका फिर से statement आया वो कहरी है अब ये micro नहीं, एक macro issue बनता जा रहा है यानि कि एक individual investor की सिर्फ concern नहीं रहे गई है इसके disrupting effect economic growth पे आ सकते है वो कहरी है household savings अब capital formation में नहीं speculative activities की तरफ जा रहा है बात सही है पर regulator की बार बार बयान, budget सामने खड़ा इसके बाद regulator की भी गाज वो भी तैयारी कर रहा है, रड़ा पर रखेंगे दूसरा regulator RBI RBI के governor शक्तिगानता दास साब का statement basically वो consumer investment behavior पे बातचीत कर रहे थे उन्होंने concern highlight करा bank deposits को लेकर कि जो behavior change हो रहा है उसके चलते हम और आप कर क्या रहे है अपना जो savings है उसे mutual funds में डाल रहे है बजाए की bank deposits में इसलिए इस quarter के numbers है अपने लोग deposit growth के आखड़े को बहुत closely watch out कर रहे हैं पिछने दो quarter से ऐसा कर रहे हैं इस दोनो regulators की concerns important हैं वैसे बातचीत हुई Biden साहब की तो Trump साहब ने वैसे इस weekend पे Ukrainian President Zelensky को फोन कर दिया है फोन करके बोला है जब मैं लॉट के आऊंगा I pledge Russian war खतम करतूँगा और एक और चीज यार बातचीत करते करते India versus Pakistan Friday को match था Women's T20 Asia Cup का हमने Pakistan को 60 wicket से हरा दिया यह performance दिया यह photo भी अपने हिसाथ से लवाई है अपने S Verma Top Performance की लगाई की Break ले रहा हूँ Break के उसमार लॉट क्या होगा तो आज का Events Calendar और साथ साथ का Commodity Strategy चले भाई ब्रेक के बाद आप सब का स्वागत है आज का Events Calendar Monday, हफते का पहला दिन दो expiries की तयारी, Nifty Mid Cap Select और Bank X की सावन का Auspicious महीना आज से शुरू पहला सोमवार आज पहला दिन है पारलिमेंट के मौनसून सत्र का आज निर्मला सीतरमन यानि की इस देश की फ्रैंस मिनिस्टर लोकसबा और राजसबा में Economic Survey टेबल करेंगी एक बज़े शहर लोकसबा और दो बज़े राजसबा उसके बाद दोपहर ढ़ाई बज़े हमारे चीफ Economic Advisor डॉक्टर वी अनंत नागे स्वरन सहब की प्रेस कॉन्फरेंच उस Economic Survey पे पीएम मोदी सुबह दस बज़े पारलिमेंट हाउस में मीडिया को संबोधित करेंगी हम बहुत सारे निफटी के रिजल्स पर रियाक्ट कर रहे है लेकिन आज कोई निफटी का रिजल्स नहीं है और एक ही वाइदा बजार का नंबर है कोफोर्ज जो आ जाना है कैच के कही सारे हैं वो स्क्रीन पर लिस्टा जाईए एक्सडेट्स कुछ इंपोर्टन्ट मैं सिफ कुछ चुनिंदा इंपोर्टन्ट एक्सडेट्स बता रहा हूँ एक्साइड इंडस्ट्रीज दो रुपे वोल्टैम्प, ट्रांस्फॉर्मर नब्बे रुपे, हैप्पी फोर्जिंग्स चार रुपे और यह आगया वापिस, तापरिया टूल्स, याद है आपको बीस रुपे का फिर डिविडिंट है, चार रुपे 27 पैसे का स्टॉक है भूल कहते हैं अपनलों बीच में, वैसे जब भी मौका मिले, यह गज़ाप है इस कम दी क्या डोल आउट्स हा रहा है थैरा, थाइलेंड आज एशा में सारे मार्केट, ग्लोबली सारे मार्केट काम काज कर रहे हैं, सिर्फ थाइलेंड बंद है असरना भूचा डे यह विसिकली लॉड बुद्धा ने जब अपना पहला प्रवचन दिया था आज के दिन दिया था, वो सेलिवरेट करते हैं, चुटी बनाते है चाइना का PBOC, प्राइम लेंडिंग रेट और FDI के नंबर्स, करणार्टा का की कैबिनेट मीटिंग है, और बहुत लाइकली है, वो प्राइवेट जॉब्स, कोटा, बिल कैबिनेट वापिस, डिसकस करेगा, PCCI अफिशली आज गौतम गंबीर को इंडिड्यूस करेगा, हेड कोच के तौर पे भारतिय मेंस क्रिकेट टीम के और आज ही फिर क्रिकेट टीम हारी श्रिलंका टूर के लिए चली जाएगी HDFC मूच्वल फंड आज से फ्रेश SIPs HDFC इसी डिफेंस फंड में बंद किये जा रहे है सिर्फ SIP ट्रांजक्शन जो पहले से थे, या पहले से एफेक्टेट थे, वही ट्रांजक्शन तब होंगे और डिजिजिजन इसलिए, क्योंकि बहुत लिमिटेड लिकुरिटी है और इन्वेस्मेंट आप्चन्स की कमी है इसलिए फ्रेश इन्फ्लोस ब्रोक दिए गए है ताकि करेंट पॉर्टफोलियो कॉंप्रॉमाईज ना हो इंट्रेस्टिंग डिफेंस मतलब ओर हीटेट काफी जादा है सुप्रीम कोट आज स्पेशल इंवेस्टिकेशन टीम के अगवाई में वो पॉलिटिकल फंडिंग यूजिंग इलेक्टोरल बॉंड उस पे सुनवाई करना चाहता है आज डेपुटी सी भी करें लोगसभा की प्ली एक है कि बहीं जरूरी है हेल्थी डिमिक्रसी के लिए उस पे भी सुनवाई होनी है खैर बहुत सारी चीज़ें मैं क्विकली आगे बढ़ रहा हूँ इवेंस करेंडर की तरह HDFC सेक्यूरिटी इसके अनुज गुपता ने आज की कमोर्टी स्ट्राटीजी दी है कमोर्टी स्ट्राटीजी स्क्रीन्स पर आएंगी कच्चा तेल खरीदना 67.35 के स्टॉप के साथ और कॉपर खरीदने का मन 807 का लगाईएगा स्टॉप लॉस बाकी के लेवल स्क्रीन्स पे छोड़े जा रहा हूँ गिफ्निफ्टी के और कमजोर होते संकेतों के साथ अब शोक शुरू करा था आदे परसन दबाव के साथ अब दो तिहाई फीजदी दबाव के साथ गिफ्निफ्टी काम काच करता हूँ वीकनिस बढ़ नही है अक्रॉस दे ग्लोब मूड भी गड़ा हुआ है ब्रेक के समय है ब्रेक के उस पार सीधा साथा मॉनिंग काल में दो नहीं नमस्कार